Welcome to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे that morning, जिसको लिखा है ted Hughes ने। तो सबसे पहले हम ब्रीफली ted Hughes के बारे में study कर लेते हैं। ted Hughes एक इंग्लिश पोइट थे। वो 1922 में यूके में पैदा हुए और 1998 में उनकी डेथ हो गई। ted Hughes एक पोइट, ट्रांसलेटर और चिल्ड्रन राइटर थे। ted Hughes को पोइट ऑफ nature भी कहा जाता है और स्पेसिफिकली उनको पोइट ऑफ एनिमल कहा जाता है क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ पोएम्स में वो एनिमल कैरेक्टर्स को यूज़ करते हैं, क्योंकि बचपन से ही वो जानवरों के बहुत करीब रहे थे और जानवरों के बारे में उनके पास काफ़ी नॉलेज मौजूद था। 1984 में उनको पोइट लॉरिएट के मनसब से भी नवाजा गया। तो चलिए अब इस पोएम को शुरू करते हैं। अब इस पोएम में ted Hughes अपने बेटे के साथ फिशिंग करने जाते हैं। ये पोएम ted Hughes ने अपनी कलेक्शन द रेन में पब्लिश की। इस पोएम का जो मेजर थीम है तो वो violence है। इस पोएम में ted Hughes अपने बेटे निकोलस के साथ फिशिंग करने जाते हैं और वहाँ पे वो जब सैल्मन फिशेस को देखते हैं तो वो इमेजिनेशन में खो जाते हैं। अब सैल्मन फिश जो है तो वो फिश की एक स्पीशी है जिसका जिक्र ted Hughes अपने इस पोएम में करते हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। We came where the salmon were so many, so steady, so spaced, so far aimed on their inner map. तो ted Hughes कहते हैं कि वो और उसका बेटा वो उस जगह पे आए जहाँ पे सैल्मन की तादाद सबसे ज़्यादा थी।
So steady, so spaced, so far aimed. So steady का मतलब है कि वो बहुत एक्टिव थी, सो स्पेस्ड और उनके दरमियान बहुत फासला था, सो फार एम्ड यानी कि वो बहुत दूर दूर तक फिर रही थी, उनके जहन में कोई फिक्स्ड पाथ नहीं था। On their inner map England could add, यानी कि अपने अंदरूनी नक्शे में अगर इंग्लैंड ऐड करना चाहे, only the sooty twilight of South Yorkshire, तो वो सिर्फ यॉर्कशायर को अपने नक्शे में ऐड कर सकता है। सूटी का यहाँ पे मतलब है डार्क और ट्वाइलाइट का मतलब है मदम रोशनी, यानी कि शाम के वक्त जो रोशनी होती है। Hung with the drumming drift of Lancasters. यहाँ पे लैनकास्टर्स का जो मीनिंग है तो वो कंफ्यूजिंग है क्योंकि लैनकास्टर जो है तो वो एक इलाके का नाम भी है और इसके अलावा लैनकास्टर जो है तो वो एक फाइटर प्लेन को भी कहते हैं। लेकिन यहाँ पे चूँकि प्लूरल यूज़ किया है तो इससे हमें अंदाज़ा होता है कि ted Hughes यहाँ पे फाइटर जेट्स की बात कर रहे हैं।
तो वो क्या कह रहे हैं कि यॉर्कशायर के ऊपर जो लैनकास्टर्स थे वो तेज़ी से जा रहे थे। ड्रमिंग का मतलब है लाउड थंडरिंग वॉइस। तो जब फाइटर जेट जाते हैं तो वो बहुत तेज़ आवाज़ करते हैं। इसके अलावा वो धुआं भी छोड़ते हैं, तो उसकी वजह से आसमान में काला धुआं हो गया था। तो इसलिए वो कहते हैं only the sooty twilight of South Yorkshire. यानी कि यॉर्कशायर बहुत खूबसूरत था, लेकिन उस वक्त चूँकि वहाँ पे तेज़ जहाज़ जा रहे थे तो वो आसमान जो था तो वो काला काला हो गया था धुएं की वजह से।
Till the world had seemed capsizing slowly. और ऐसा लग रहा था कि जैसे दुनिया जो है वो स्लोली स्लोली घूम रही है। कैप्साइजिंग स्लोली का मतलब ये है ओवरटर्न करना, रिवर्स होना, उलट जाना। और ऐसा लग रहा था कि ये दुनिया जो है ये उलट रही है। कैप्साइजिंग का मतलब है उलट जाना, रिवर्स होना, उल्टा हो जाना। तो जो लैनकास्टर्स थे वहाँ पे बेल्स बज रहे थे और ऐसा लग रहा था कि ये दुनिया उलटने वाली है। Solemn to stand there in the pollen light. Solemn to stand, solemn कहते हैं फेथफुल को या डिटरमिन को। तो वो कहता है कि वो और उसका बेटा वहाँ पे डिटरमिन खड़े थे, वो फेथफुल थे। इन द पोलन लाइट, उस डिम रोशनी में, वेस्ट डीप, और वहाँ का जो पानी था तो वो कमर तक गहरा था। In wild salmon swaying mass, और उसमें जो सैलमन थी तो उसका एक बहुत बड़ा झुंड था।
स्विंग का मतलब है आहिस्ता से मूवमेंट करना। तो वो ये कहना चाहते हैं कि उस लेक में जो सैलमन है उनका इजाफा हो रहा था slowly slowly, as from the hand of God, और ऐसा लग रहा था कि जैसे वो लोग खुदा के हाथ से आ रहे हैं। तो यहाँ पे उन्होंने सिमिली यूज़ की है और पानी को हैंड ऑफ गॉड से कंपेयर किया है।
There the body separated, golden and imperishable, from its doubting thought. और वो कहते हैं कि इस मंज़र को देखते ही बॉडी जो थी वो अलग हो गई, सेपरेटेड, गोल्डन एंड इम्पेरिशेबल। और वो जो मंज़र था वो गोल्डन था और इम्पेरिशेबल, ना ख़त्म होने वाला था। फ्रॉम इट्स डाउटिंग थॉट, और जो बॉडी थी तो वो अपने डाउटिंग थॉट यानी शक करने वाली सोच से वो अलग हो गई, वो उससे निकल गई। यानी इन लाइंस का ये भी मतलब हो सकता है कि पोएट ये कहना चाहते हैं कि उस मंज़र को देखते ही हम जो है अपनी इमेजिनेशंस में
खो गए, यानी हमारी बॉडी जो थी वो शक करने वाली और गम करने वाली वरीसम सोच से निकल गई। A spirit beacon lit by the power of salmon. तो इन लाइंस का यह मतलब है कि जो सैलमन मछलियाँ थी उससे रोशनी निकल रही थी और ऐसा महसूस हो रहा था कि वो रोशनी एक रोशनी वाली मीनार से आ रही है।
बीकन एक ऐसी ऊंची जगह को कहते हैं जहाँ से रोशनी आती है। फॉर एग्जांपल आप एक लाइट हाउस को बीकन ऑफ लाइट कह सकते हैं क्योंकि उससे रोशनी आती है और वो रोशनी जो है तो शिप्स को गाइड करती है। तो यहाँ पे वो एक स्पिरिट बीकन की बात करते हैं कि एक ऐसा बीकन जो कि स्पिरिचुअल है। That came on, came on and kept on coming. और वो रोशनी जो थी तो वो मुसलसल आ रही थी और वो कंटिन्यू थी। As if we flew slowly, और ऐसा लग रहा था कि जैसे हम उड़ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। देयर फॉर्मेशंस, और उनके जो जमघटे थे या जो मछलियाँ थी वो जो रिचुअल्स परफॉर्म कर रही थी, वो जो एक साथ खेल रही थी उस पानी में, lifting us toward some dazzle of blessing. और ऐसा लग रहा था कि जैसे वो मछलियाँ या वो रोशनी जो कि उन मछलियों से आ रही थी वो हमें किसी रहमत वाली जगह पर ले जा रही थी। One wrong thought might darken, और एक गलत सोच उस रोशनी को ख़त्म कर सकती थी या हमारी इमेजिनेशन को तोड़ सकती थी। As if the fallen world and salmon were over. और ऐसा हो सकता था कि हम जिस स्पिरिचुअल दुनिया में हम इंटर हो गए हैं हम उससे वापस आ सकते थे, वो ख़त्म हो सकती थी और सैलमन जो थी वो वहाँ से गायब हो सकती थी। As if there were imperishable fish, और हमें ऐसा लग रहा था कि जो फ़िश है वो इम्पेरिशेबल है, यानी कि वो ना ख़त्म होने वाली है, वो इमोर्टल है। तो देखिए इस स्टेंजा में दो बातें हैं। देखिए इस स्टेंजा में शायर दो बातें कर रहा है। पहली बात वो ये कह रहा है कि इन फिश को देखते ही हम एक दूसरी दुनिया में ट्रांसपोर्ट हो गए हैं या हम एक ऐसी जगह इमेजिन कर रहे हैं कि जहाँ पे हमें खुशी मिल रही है, जिसको हम इंजॉय कर रहे हैं। तो अगर हम कोई ऐसी सोच जहन में लाते हैं तो हम वापस इसी दुनिया में लौट जाएंगे, हम अपनी रियलिटी में लौट जाएंगे। इसके अलावा जब शायर और उसका बेटा अपनी इमेजिनेशन में चले जाते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि ये फ़िश जो है तो ये इमॉर्टल है, ये ना ख़त्म होने वाली है। That had let the world pass away. और ऐसा लग रहा था कि जो सैलमन का जो झुंड है उन्होंने इस दुनिया की बाउंड्री को क्रॉस कर लिया है और वो एक ऐसे रेल्म में या वो एक ऐसे डायमेंशन में दाखिल हो गए हैं कि जहाँ पे वो लोग इमॉर्टल हैं। There in mauve light of drifted lupins. Mauve light कहते हैं पर्पल किस्म की मदम रोशनी को। ऑफ ड्रिफ्टेड लूपिन्स, लूपिन्स एक किस्म के प्लांट्स होते हैं। तो अब वो उस दुनिया का नक्शा पेश कर रहे हैं जो शायर इमेजिन कर रहा है कि वहाँ पे जो लाइट है तो वो मॉफ है, इसके अलावा वहाँ पे ड्रिफ्टेड लूपिन्स हैं। They hung in cupped hands of mountains, और वहाँ पे जो सैलमन है तो वो पहाड़ों से घिरे हुए हैं, यानी उस लेक के हर तरफ पहाड़ है और, और उन पहाड़ों ने एक कप शेप बनाया हुआ है।
मेड ऑफ टिंगलिंग एटम्स, और वो पहाड़ जो है तो वो चमकदार एटम से या चमकदार ज़र्रों से बने हुए हैं। टिंगलिंग का मतलब है शेकिंग, लेकिन यहाँ पे इसका मतलब जो है तो वो शाइनी है। इट हैड हैपेंड, और फिर कहते हैं कि एक ऐसा वाक़या हुआ कि जिसने हमें ये याद दिलाया कि हम अपनी रियल दुनिया में मौजूद हैं।
That for a sign that we were where we were.
और उसने हमें ये दिखाया कि हम अपनी दुनिया में खड़े हैं। और ये वाक़या इसलिए पेश आया कि ये हमें बताना चाहता था कि हम अब भी अपनी रियल दुनिया में हैं। टू गोल्ड बेयर्स, दो सुनहरे भालू, came down and swam like men, दो सुनहरे भालू ढलवान से नीचे आए और पानी में आदमियों की तरह तैरने लगे। बिसाइड अस, हमारे पास ही, एंड डाइव लाइक चिल्ड्रन, और पानी में बच्चों की तरह गोते लगाने लगे।
And stood in deep water as on a throne.
और पानी में ऐसे खड़े थे जैसे कि वो किसी अर्श पे खड़े हों।
Eating pierced salmon off their talons.
और देखते ही देखते उन भालुओं ने उन सैलमन्स को चीर फाड़ कर खाना शुरू किया। देखिए जो वायलेंस का थीम है तो वो इसी स्टेंजा में बहुत प्रोमिनेंट है, क्योंकि एक लम्हा पहले सब कुछ पीसफुल था, लेकिन अब कुछ लम्हे बाद ही उन सैलमन्स को बेयर्स ने चीर फाड़ कर खा लिया। तो इस स्टेंजा में पोएट जो है तो वो नेचर की क्रूअल्टी दिखा रहे हैं।
So we found the end of our journey.
और इसी वाक़े के साथ हमारी जर्नी जो थी या हमारा जो सफ़र था वो ख़त्म हो गया। सो वी स्टूड, और हम वहाँ पे खड़े रहे, alive in the river of light, उस रोशनी वाले रिवर में हम अब भी ज़िंदा थे, हम अब भी खड़े थे। Among the creatures of light, रोशनी फैलाने वाली क्रिएचर्स के दरमियान, क्रिएचर्स ऑफ लाइट, रोशनी फैलाने वाले मखलूक के दरमियान। Thanks for watching my video. अगर आपका कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं।